नमो नारायण। जय गौ माता, वंदे मातरम। मां भारती को प्रणाम और हृदय से ओम शाम शनिश्चराय। प्रिय दर्शकों, मित्रों, साथियों, प्रकृति के प्रत्येक पदार्थ को देखने के लिए प्रकाश की आवश्यकता होती है। इसी प्रकार मन, बुद्धि और इंद्रियों को अपने अपने कार्य को संचालित करने के लिए आत्म प्रकाश की आवश्यकता होती है। ध्यान रखना साथियों, बाहर का कोई भी प्रकाश मन, बुद्धि, इंद्रिय, प्राण आदि को चेतन करने में समर्थ नहीं है। उसके लिए आत्म प्रकाश की आवश्यकता, और आत्म प्रकाश जागृत होता है सुमरण से, सेवा से और सत्संग से। इसलिए गुरु महाराज जी की आज्ञा में रहते हुए सत्संग करो, सुमरण करो, सेवा करो, इसी से आपका जीवन सुखी होगा और आपके जीवन में भीतर में उस आनंद की प्राप्ति होगी। ओम नमो नारायण। बात करते हैं 11 फरवरी 2024 की राशिफल और पंचांग। राशिफल पे आऊं उससे पहले आज का पंचांग। माघ मास शुक्ल पक्ष की द्वितीया, विक्रम संवत 2080, माघ मास की 29 प्रविष्टि, सक्षम 1945, माघ मास 22, तद अनुसार रविवार 11 फरवरी 2024। सूर्यकालीन तिथि द्वितीया है। तिथि का जो समाप्ति काल है वो रात्रि नौ बज के नौ मिनट पर है। अगली तिथि तृतीया होगी। सूर्यकालीन योग परिघ योग है। योग का जो समाप्ति काल है सुबह दस बजकर उनचालीस मिनट, अगला योग शिव होगा। सूर्यकालीन करण बालव करण है। करण का समाप्ति काल सुबह दस बजकर सत्तावन मिनट, अगला करण कौलव होगा। सूर्यकालीन नक्षत्र शतभिषा नक्षत्र, नक्षत्र स्वामी राहुदेव है। नक्षत्र का जो समाप्ति काल है वो शाम पांच बज के उनचालीस मिनट, अगला नक्षत्र पूर्व भाद्रपद होगा और नक्षत्र स्वामी बृहस्पति देव होंगे। यानी आज चंद्रदेव, राहुदेव और बृहस्पति देव के नक्षत्र में संचरण करेंगे और चंद्रदेव आज कुंभ राशि में है। चंद्रदेव का राहुदेव और बृहस्पति देव के नक्षत्रों में संचरण का आपकी राशि पर आज क्या प्रभाव पड़ेगा, क्या करे और क्या नहीं करे, क्या करे उपाय, शुभ अंक क्या है आपका, शुभ रंग क्या है आपका, इस सारी चीजों को लेकर मैं आपके सामने आ रहा हूं आपके राशिफल में। लेकिन उससे पहले आज का ग्रह योगायोग। प्रातःकालीन लगन मकर लगन है। मकर राशि में सूर्य देव, मंगल देव और बुध देव, चंद्रदेव और शनिदेव कुंभ राशि में, बृहस्पति देव मेष राशि में, शुक्रदेव धनु राशि में। 12 फरवरी को प्रातः चार बजकर बावन मिनट शुक्रदेव मकर राशि में संचरण करेंगे। राहुदेव मीन राशि में है और केतुदेव कन्या राशि में। यह ग्रहों का संचरण और इसी आधार पर, इसी आधार पर 11 फरवरी 2024 का मैंने राशिफल लिखा है। आज का जो अभिजीत मुहूर्त है वो है दोपहर बारह बजकर तेरह मिनट से लेकर दोपहर बारह बजकर अट्ठावन मिनट, अवधि पैंतालीस मिनट है। और ये जो पैंतालीस मिनट है ना, वो आज के दिन कोई भी शुभ कार्य करने का सबसे उत्तम मुहूर्त है। कोई भी नया और शुभ कार्य जिस कार्य में चिरकाल तक लाभ लेना हो उसे अभिजीत मुहूर्त में करें, और अभिजीत मुहूर्त भगवान श्री हरि को बहुत प्रिय है। मित्रों साथियों, किसी भी शुभ कार्य को करने के लिए चौगड़ियों का अपना महत्व है। शुभ का चौगड़िया, लाभ का चौगड़िया और अमृत के चौगड़ियों में यदि आप शुभ कार्य संपन्न करेंगे तो आपके लिए अच्छा रहेगा। लाभ का चौगड़िया सुबह नौ बजकर उनचास मिनट से लेकर सुबह ग्यारह बजकर बारह मिनट तक, अमृत का चौगड़िया सुबह ग्यारह बजकर बारह मिनट से लेकर दोपहर बारह बजकर छत्तीस मिनट तक, शुभ का चौगड़िया दोपहर एक बजकर उनसठ मिनट से लेकर दोपहर तीन बजकर बाईस मिनट तक रहेगा। आज का जो राहु काल है वो शाम साढ़े चार से छह बजे तक। राहु काल के दौरान शुभ कार्य करना, सौदा करना, पूंजी निवेश करना अनुकूल और उचित माना नहीं गया। ये सलाह मेरी और मर्जी आपकी। यात्रा उत्तर दिशा की ठीक रहेगी। आज के दिन यात्रा पे जाने से पूर्व मीठा पान चबाते हुए यात्रा पे निकलेंगे तो कष्ट कम आएगा। फिर दर्शकों, मित्रों, साथियों, समय, साधन, परिस्थितियां और काल में बहुत परिवर्तन आया है और इस समय अति आधुनिक साधन है यात्रा के, इसलिए किसी भी दिशा में यात्रा करें, मेरी ओर से कोई प्रतिबंध नहीं है। हाँ, जब आप आज यात्रा के लिए घर से बाहर निकले तो पहले सात कदम उत्तर दिशा की ओर जाए, इष्ट देवता, कुल देवता, पितृ देवता का ध्यान करते हुए मंगलमय यात्रा की कामना के साथ राइट टर्न लीजिए और यात्रा पे जाइएगा, कष्ट कम आएगा। नमो नारायण। मित्रों, लेकिन मैं आपसे जानकारी देना कि ये जनरल प्रोडक्शन है। आप अपने बारे में कुछ जानना चाहते हैं, आप अपनी जन्म कुंडली को दिखाना चाहते हैं, क्योंकि आपके बारे में सही जानकारी आपकी जन्म कुंडली से मिलेगी। तो मेरा निवेदन है, नीचे नंबर आ रहे हैं, इन नंबरों पर संपर्क करके आप मेरे से संपर्क स्थापित कर सकते हैं। अवश्य मैं आपको सहयोग करूंगा। हाँ, जो फोन उठाएंगे वो आपसे कहेंगे कि गुरु महाराज जी से, daati maharaj से बात करनी है तो आपको गौ सेवा करनी होगी। मित्रों और साथियों, मेरा संपूर्ण जीवन गौ गौ सेवा के लिए, मेरी गायें सुखी रहे, मैं ये कार्य करता हूँ। समयकाल परिस्थितियां हमेशा एक सी नहीं रहती साथियों। मेरी आर्थिक स्थिति इस समय थोड़ी सी कमजोर है और मेरे पास गायें हैं, मेरी गायें सुखी रहे, मैं आप लोगों की सेवा में हूँ। तो ये मेरा आदेश भी लोगों को है कि लोगों से कहिएगा गायों की सेवा करें। तो जो लोग आपको फ़ोन पर कहते हैं कि गायों की सेवा करें तो उसको अदरवाइज मत लीजिएगा, ऐसा मेरा ही निर्देश है। लेकिन मैं धन कमाना नहीं चाहता हूं, नहीं मुझे धन चाहिए। वर्तमान परिस्थितियों को देखते हुए मेरी गायें सुखी रहे, मैं आपसे निवेदन कर रहा हूं, बाकी आपकी मर्जी। मेरा एक छोटा सा निवेदन है मित्रों और साथियों, आप सभी लोग शनिधाम का जो नंबर है, गौशाला का नंबर है, उस पर आप फोन करते हैं। जो लोग वहां काम करते हैं उनका ऑफिस का अपना एक टाइम है। आपके फोन जो उठाए जाएंगे वो सुबह नौ बजे से लेकर शाम आठ बजे के बीच में उठाए जाएंगे। इसलिए मेरा निवेदन है कि आठ बजे के बाद आप फोन नहीं करें। आपके फोन इस बात की फिर वहां जानकारी आपको कोई नहीं देगा। तो जो भी जो शनिधाम के नीचे नंबर आ रहे हैं गौशाला के, इन नंबरों पर संपर्क जो होगा वो सुबह 9 बजे से लेकर शाम 8 बजे तक की होगा, इस बात का ध्यान रखिएगा। फिर दर्शकों, मित्रों, साथियों, 11 फरवरी आपका जन्मदिन या फिर शादी की सालगिरह, तो मेरी ओर से आपको हार्दिक शुभकामनाएं। आपका जीवन खुशियों से भरा रहे, शनिदेव के श्री चरणों में मेरी प्रार्थना। 11 फरवरी आपका जन्मदिन या शादी की सालगिरह, तो ये उपाय पूरे वर्ष भर आपको लाभ और सफलता देगा। यदि आपकी शादी की सालगिरह है तो पति पत्नी दोनों इस उपाय को करें। अगर आपका जन्मदिन है तो इस उपाय को आप स्वयं खुद करें। आज प्रातःकाल नित्य कर्म स्नान उपरांत 11 बेलपत्र जल गंगा जल से पवित्र कर पीले चंदन से बेलपत्र के तीनों पत्तों पर तिलक कर दें। भगवान शिव का ध्यान करते हुए श्री शिवाय नमस्तुभ्यम इस मंत्र का जाप करते शिवलिंग को दोनों हाथों से स्पर्श करें और 11 बार श्री शिवाय नमस्तुभ इस मंत्र का जाप करें। तत्पश्चात भगवान शिव से प्रार्थना करके ये बेलपत्र श्री चरणों में अर्पित कर दे और नमस्कार करते हुए उसमें से एक बेलपत्र उठा दे और उस बेलपत्र को पीले कपड़े में लपेटकर अपने पर्स या पूजा स्थान में रख दे। 7 दिन के बाद पुनः ये प्रक्रिया दोहराए। पहला वाला पत्ता शिवलिंग पर रख दे और नया पत्ता 11 पत्तों में से एक पत्ता नया वाला ले। ये उपाय पूरे साल भर करें आप। कैरियर, कारोबार, नौकरी, व्यवसाय, समाज, परिवार की आपकी कैसी भी समस्या होगी उसका समाधान मिलेगा और व्यापार में लाभ और नौकरी में सफलता और परिवार में सुख शांति आएगी। न बना रहे। अब मैं बात आपके राशिफल की करूंगा। ये जो राशिफल है आपकी चंद्र राशि, आपकी नाम राशि पर आधारित है। राशिफल पुरुषों के लिए भी है, महिलाओं के लिए भी है, बुजुर्गों के लिए और बच्चों के लिए। सबसे पहले मैं बात करूंगा मेष राशि की। 11वें भाव में चंद्रदेव है और 11वें भाव में चंद्रदेव राहुदेव और बृहस्पति देव के नक्षत्रों में संचरण कर रहे हैं। ग्रह गोचर शुभ और अनुकूल है, स्वास्थ्य उत्तम रहेगा, कार्यक्षमता में बढ़ोतरी होगी, कार्यक्षेत्र पर आपका प्रभाव और अधिकार बढ़ेगा, धन लाभ होगा, सहकर्मियों और अपनों का भरपूर सहयोग प्राप्त होगा और कारोबारी यात्रा लाभदायक रहेगी। आप युवा हैं या विद्यार्थी हैं, गोचर उत्तम फलों का संकेत दे रहे हैं। चाहे इंजीनियरिंग हो, टेक टेक्नोलॉजी हो, चाहे लॉ हो, चाहे मेडिकल, युवा और विद्यार्थियों को उत्तम अवसर के साथ साथ लाभ मिलेगा। विद्यार्थियों को शिक्षा के क्षेत्र में उत्तम अवसर प्राप्त होंगे, उन्हें अच्छी सफलता मिलेगी। युवाओं को कारोबारी यात्राओं में लाभ मिलेगा और मान सम्मान और प्रसन्नता बढ़ेगी। क्या करें? लेखन, हस्तकला के क्षेत्र में, मीडिया के क्षेत्र में, पत्रकारिता के क्षेत्र में, फिल्म इंडस्ट्री के क्षेत्र में आज उत्तम अवसर और लाभ का संकेत है। क्या ना करें? अपनी वाणी से किसी का दिल ना दुखाए। आज का शुभ अंक 4 है, शुभ रंग नीला है। भाग्य आपके पक्ष में 75% लाभ का संकेत है। मेष राशि वालों, ओम क्राम क्रीम क्रॉम श भौमाय नमः मंगलदेव के बीज मंत्र का अधिक से अधिक जाप करने से सारा दिन खुशियों से बीतेगा। नमो नारायण। और बात करते हैं वृषभ राशि।
दसम भाव में चंद्रदेव, दसम भाव में चंद्रदेव, राहुदेव और बृहस्पति देव के नक्षत्रों में संचरण के समय उत्तम है। साहस और मनोबल बना रहेगा। नौकरी में उन्नति का अवसर प्राप्त होंगे। शिक्षा के क्षेत्र में सफलता मिलेगी। सरकार से लाभ मिलेगा। कारोबार में वृद्धि होगी। रुके हुए धन की प्राप्ति और शत्रु दबे रहेंगे। शिक्षा के दृष्टिकोण से विद्यार्थियों के लिए आज उत्तम फलों और अवसरों का संकेत नजर आ रहा है। युवाओं को नौकरी में मनोनुकूल प्रमोशन और परिवर्तन की संभावना। नवीन कार्यों में युवाओं का पूंजी लगाना लाभप्रद साबित रहेगा। क्या करें? सबसे पहले अधूरे कार्य को पूरा करें। क्या ना करें? अनावश्यक बिना सोचे समझे किसी की मध्यस्थता ना करें। शुभ अंक दो, शुभ रंग गुलाबी, भाग्य आपके पक्ष में सत्तर परसेंट लाभ का संकेत है वृषभ राशि वालों। ओम द्राम द्रीम द्राम सत शुक्राय नमः। शुक्रदेव के बीज मंत्र का जाप करना अति उत्तम रहेगा आज आपके लिए। नमो नारायण। और बात करते हैं मिथुन राशि। भाग्य स्थान में नवम भाव में चंद्रदेव का संचरण है। नवम भाव में चंद्रदेव का संचरण राहुदेव और बृहस्पति देव के नक्षत्र में होता है। गोचर इस बात का संकेत है कि मेहनत, परिश्रम, संघर्ष और स्वपरिवासों से कार्य स्थिति में सुधार होगा। परिवार में सुख संतुष्टि रहेगी, परिवार का साथ मिलेगा, आध्यात्मिक रुझान अच्छा रहेगा और सत्संग में जाने का अवसर प्राप्त होगा। धार्मिक यात्राएं मन को प्रसन्न करेगी। कार्य स्थिति के अनुकूल होने से आर्थिक पक्ष की सुधरता और पिता का पूर्ण सहयोग मिलेगा, लेकिन खर्चों पर नियंत्रण रखना बहुत जरूरी है। आप विद्यार्थी हैं, खेल के मैदान में, सिविल इंजीनियरिंग में, उच्च शिक्षा के क्षेत्र में अध्ययनरत हैं, उत्तम अवसर और लाभ का संकेत है। आज विद्यार्थी और युवाओं को कैरियर और एजुकेशन में अपनी क्षमता दिखाने का मौका मिलेगा और सामाजिक सेवाओं का पूर्ण अवसर भी प्राप्त होगा। क्या करें? जरूरतमंद और गरीब व्यक्ति की मदद करें। क्या ना करें? गुप्त रूप से कोई कार्य न करें। शुभ अंक पांच, शुभ रंग हरा, भाग्य आपके पक्ष में पैंसठ परसेंट लाभ का संकेत है। मिथुन राशि वालों, ओम ब्राम ब्रीम ब्राम श बुधाय नमः। बुधदेव के बीज मंत्र का जाप करना अति उत्तम रहेगा। नमन। और बात करते हैं कर्क राशि, लेकिन उससे पहले उससे पहले एक सुंदर उपाय। बहुत से लोगों ने कहा कि daati maharaj, हमारे घर में मां लक्ष्मी का आगमन कैसा होगा, हमारे घर में लक्ष्मी मां कैसे आएगी? तो मित्रों साथियों, एक बात ध्यान रखेंगे, प्रतिदिन सुबह ब्रह्म मुहूर्त में उठकर सर्वप्रथम अपने घर की साफ सफाई करें। उसके बाद स्वच्छ जल से स्नान करें, पूजा घर में श्रद्धा अनुसार पंचोपचार पूजन करें, धूप दीप नैवेद्य पुष्प और अक्षत अर्पित करें और अपने घर के मुख्य दरवाजे पर दोनों ओर हर रोज चावल की ढेरी बनाकर उस पर शुद्ध देसी घी का दीपक जलाएं। यह उत्तम उपाय रहेगा। ये उपाय आप हर रोज करिएगा, हर रोज करें, अवश्य आपके घर में मां लक्ष्मी का आगमन होगा। क्योंकि सूर्य उदय से पूर्व घर के दरवाजे पर जल छिड़कर चावल की ढेरी पर दीपक जलाना अति उत्तम माना गया है लक्ष्मी प्राप्ति के लिए। पूजा दीपक शांत हो जाए तो उसको किसी पेड़ के नीचे रख दे और चावल पक्षियों को डाल दीजिएगा। नमन। और बात करते हैं कर्क राशि। अष्टम भाव में चंद्रदेव, और अष्टम भाव में चंद्रदेव, राहुदेव और बृहस्पतिदेव के नक्षत्र में संचरण, सितारों की चाल प्रतिकूलता, परेशानी और कष्ट का संकेत कार्य व्यवसाय के प्रति सतर्क रहे, अनावश्यक वाद विवाद होने पड़े, व्यापार में रुकावट आने की संभावना है, सोच समझ कर निर्णय लें और किसी पर अंधा विश्वास नहीं करें। कारोबारी यात्रा कष्टकारी रहेगी, परिश्रम के बावजूद कार्य सफलता में शंका है, इसलिए कामकाज में लापरवाही नहीं करिएगा। अपनों का सहयोग लें और वाणी पर संयम रखें। क्या करें? संयम और धीरज से कार्य करें। क्या ना करें? भूमि और वाहन संबंधी कार्य में निवेश नहीं करें। शुभ अंक नौ, शुभ रंग सफेद। भाग्य केवल आपके पक्ष में तीस परसेंट लाभ का संकेत है। कर्क राशि वालों, ओम श्राम श्रीम श्रम स चंद्रमसे नमः। चंद्रदेव के इस बीज मंत्र का जाप करना अति उत्तम रहेगा। नंबर नाइन। और बात करते हैं सिंह राशि, सप्तम भाव में चंद्रदेव, सप्तम भाव में चंद्रदेव, राहुदेव और बृहस्पतिदेव के नक्षत्र में संचरण करें, ग्रहगोचर शुभ रहेंगे, अनुकूल परिस्थितियां बनेगी, नौकरी में उन्नति के अवसर, धन लाभ के मौके आएंगे, परिवार और संतान पक्ष सहयोग करेगा, घर का वातावरण उल्लासमय रहेगा, स्वास्थ्य उत्तम रहेगा और अपनों के साथ घूमने फिरने का अवसर मिलेगा। युवाओं को कड़ी मेहनत और कठिन परिश्रम, शिक्षा और कैरियर के क्षेत्र में उत्तम अवसर मिलेंगे। कारोबार के क्षेत्र में आर्थिक वृद्धि होगी, शुभ कार्य बनेंगे, भाई बंधु और मित्रों से मेल मिलाप बढ़ेगा। क्या करें? अपनों का सहयोग करना बहुत जरूरी है। क्या ना करें? अपनों के साथ किसी तरह का दगा नहीं करें। शुभ अंक सात, शुभ रंग गोल्डन। भाग्य आपके पक्ष में पैंसठ परसेंट लाभ का संकेत है। सिंह राशि वालों, ओम हराम ह्रीम ह्रौम श सूर्याय नमः, इस मंत्र का जाप करना अति उत्तम रहेगा। नंबर नाइन। और बात करते हैं कन्या राशि, छठे भाव में चंद्रदेव, छठे भाव में चंद्रदेव, राहुदेव और बृहस्पतिदेव के नक्षत्र में संचरण समय उत्तम है। व्यावसायिक बाधाओं का निवारण होगा, धन लाभ का मार्ग प्रशस्त होगा, पारिवारिक माहौल सुखद रहेगा, सुख के साधन बढ़ेंगे, वाद विवाद और प्रतियोगिता में विजय होंगे और शत्रु अपने मंसूबे में नाकाम होगा। युवा और विद्यार्थियों के लिए समय पूर्णता उनमें अच्छा है। यदि आप उच्च शिक्षा में अध्ययनरत हैं तो अच्छा मौका मिलेगा। नक्षत्र गणना शुभ समाचारों का संकेत दे रही है और युवाओं को मनोनुकूल रोजगार के साधन प्राप्त होंगे। क्या करें? कार्य क्षेत्र अपने अधिकारों का प्रयोग करें। क्या ना करें? किसी के कार्य में बिना सोचे समझे दखल अंदाजी ना करें। शुभ अंक तीन, शुभ रंग हरा। भाग्य आपके पक्ष में पचहत्तर परसेंट लाभ का संकेत है। कन्या राशि वालों, ओम ब्राम ब्रीम ब्राम शाह बुधाय नमः, बुद्धदेव की बीज मंत्र का जाप करना अति उत्तम रहेगा। नमन। और बात करते हैं तुला राशि, पंचम भाव में चंद्रदेव, पंचम भाव में चंद्रदेव, राहुदेव और बृहस्पतिदेव के नक्षत्र में संचरण करा। कामकाज, कारोबार, नौकरी, व्यवसाय, समाज और परिवार में परिस्थितियों में सुधार होगा। संघर्ष और तनाव से छुटकारा मिलेगा। कार्य स्थिति अनुकूल होती नजर आएगी। जिस तरह के घरे योगा घरेलू जिम्मेदारी को पूर्ण करने में आप सफल रहेंगे। खान पान के प्रति नियमित रहे तो बेहतर रहेगा। युवाओं को कार्य करने का अवसर मिलेगा। अपनों का सहयोग और सुख प्राप्त होगा। अनुकूल परिणाम प्राप्त होंगे। मनपसंद स्कूल, कॉलेज कॉलेज प्राप्त होंगे और कैरियर और एजुकेशन के क्षेत्र में आगे बढ़ने का मौका मिलेगा। आज माता पिता और परिजनों का पूर्ण सहयोग प्राप्त होगा। क्या करें? कार्य क्षेत्र में मेहनत और परिश्रम का भरोसा करें। क्या ना करें? किसी भी अनजान लोगों पर कारोबारी भरोसा ना करें। शुभ अंक दो, शुभ रंग नीला। भाग्य आपके पक्ष में सत्तर परसेंट लाभ का संकेत है।
तुला राशि वालों, ओम द्राम द्रीम द्राम स शुक्राय नमः। शुक्रदेव के बीज मंत्र का जाप करना अति उत्तम रहेगा। नमन और बात करते हैं वृश्चिक राशि, चतुर्थ भाव में चंद्रदेव, चतुर्थ भाव में चंद्रदेव, राहुदेव और बृहस्पतिदेव के नक्षत्र में संचर करें। सितारों की चाल अनुकूल है। व्यवसाय हो, चाहे नौकरी, चाहे परिवार हो, चाहे समाज, रिश्तों को लेकर, कामकाज को लेकर, नौकरी को लेकर संतुलित व्यवहार अपनाना बहुत जरूरी है। परेशानियों का संकेत नजर आ रहा है। आज नौकरी और व्यवसाय में विशेष सावधानी बरतनी होगी। इच्छित कार्य न बनने से मन व्यथित रहेगा। पारिवारिक सामंजस्य बनाना मुश्किल होगा और भूमि और वाहन के कार्य में हानि का प्रबल संकेत है। आज अनावश्यक परेशानियों का सामना का संकेत नजर आ रहा है। व्यर्थ का रात्रि भ्रमण, अनैतिक कार्य से अपना आप को बचाना बहुत जरूरी है। आज परेशानी है, क्या करें, बहुत जरूरी है। किसी गरीब की मदद करिएगा, ईश्वर आपकी मदद करेगा। क्या ना करें, स्वास्थ्य के प्रति लापरवाही ना करें। शुभ अंक चार, शुभ रंग लाल, भाग्य आपके पक्ष में केवल 35% लाभ का संकेत है। वृश्चिक राशि वालों, ओम क्राम क्रीम क्राम शब होमाय नमः। मंगलदेव के बीज मंत्र का जाप करना अति उत्तम रहेगा। नमन। और बात करते हैं धनुराशि, तीसरे भाव में चंद्रदेव, तीसरे भाव में चंद्रदेव, राहुदेव और बृहस्पतिदेव के नक्षत्र में संचरण समय उत्तम है। भाग्य साथ देगा, सामाजिक जिम्मेदारी को पूरा करने का अवसर मिलेगा, बड़ों का मान सम्मान और नए प्रस्तावों पर विचार विमर्श का मौका मिलेगा। सफलता आपके साथ है, मान सम्मान बढ़ेगा, सफलता मिलेगी, लेकिन अपनों का साथ बहुत जरूरी है। अपनों की सलाह से काम करेंगे तो सफलता में चार चांद लग जाएंगे। आप युवा है चाहे विद्यार्थी, शिक्षा के क्षेत्र में, कैरियर के क्षेत्र में संपूर्ण प्रयास आपको लाभ देंगे। यदि आप नौकरी में तो कार्यस्थल पर आपका मान सम्मान बढ़ेगा। किए गए परिणामों का, किए गए कार्य का शुभ परिणाम आपको प्राप्त होगा। आर्थिक तौर पर यह समय आज आपका ठीक रहेगा। क्या करें, सामाजिक और धार्मिक कार्य करने के लिए परिवार का साथ दें। क्या ना करें, बुजुर्गों की सलाह को इग्नोर नहीं करें। शुभ अंक आठ, शुभ रंग पर्पल, भाग्य आपके पक्ष में पचासी परसेंट लाभ का संकेत है धनुराशि वालों। ओम ग्राम ग्रीम ग्राम श गुरुवे नमः। बृहस्पति देव के बीज मंत्र का जाप करना अति उत्तम रहेगा। नमो नारायण। और बात करते हैं मकर राशि की, लेकिन उससे पहले आज का सुंदर उपाय। कुछ लोगों ने कहा साहब घर से दरिद्रता समाप्त नहीं हो रही, क्या उपाय करें। गुरुवार के दिन सूर्य उदय से ठीक बारह मिनट पहले श्रद्धानुसार आटा, श्रद्धानुसार गुड़ और आटा और गुड़ को आपस में मिलाकर उसकी रोटी बनाइए और इस रोटी को सुबह और शाम गाय को खिला दीजिए। ये उपाय तीन गुरुवार करके देखेगा, माँ लक्ष्मी की कृपा होगी। बहुत अच्छा उपाय है। मतलब श्रद्धानुसार आटा में श्रद्धानुसार गुड़ मिला दीजिए, मीठे गुड़ की रोटियां बनाकर आप गाय को खिलाइए गुरुवार के दिन। और लगातार तीन गुरुवार करिए, रिजल्ट जरूर आएगा, ऐसा मैंने देखा है। नमो नारायण। और बात करते हैं मकर राशि, और बात करते हैं मकर राशि की। मकर राशि वालों के लिए चंद्रदेव दूसरे भाव धन भाव में, कुटुंब भाव में संचरण करें और कुटुंब भाव और धन भाव में राहुदेव और बृहस्पति देव के नक्षत्र में संचरण करें। परिवार का साथ मिलेगा, रुके हुए काम बनेंगे।
लेन देन के मसले ठीक रहेंगे और कैरियर, कारोबार और व्यवसाय में उत्तम अवसरों के साथ साथ परिवार का साथ मिलेगा। माता पिता का सहयोग बना रहेगा, अपनों के साथ बैठने का मौका मिलेगा। लेकिन कुछ बातें जिसमें ध्यान, एक बहुत जरूरी है कि आज उत्तेजना नहीं रखे, जल्दबाजी नहीं रखे, अग्रेशन नहीं रखे, इससे आपका काम बिगड़ सकता है। और मेहनत से नहीं घबराना है और खर्चों पे थोड़ा सा काबू रखना। स्वास्थ्य को लेकर भी लापरवाही नहीं करिएगा। युवा और विद्यार्थियों के लिए आत्मविश्वास बढ़ेगा। शिक्षा और कैरियर में मनचाहे परिणाम प्राप्त होंगे। कैरियर और कारोबार के दृष्टिकोण से विद्यार्थियों और युवाओं के लिए आज का दिन अच्छे सुअवसर का है। आपके प्रयासों की सराहना होगी, आर्थिक पक्ष सुदृढ़ होगा। क्या करें? सामाजिक सेवाओं में पूरा योगदान करें। क्या ना करें? अपनी जिम्मेदारी से मुंह ना मोड़े। शुभ अंक आठ, शुभ रंग बैंगनी। भाग्य आपके पक्ष में साठ परसेंट लाभ का संकेत है मकर राशि वालों। ओम प्राम प्रीम प्राम शह शनिश्चराय नमः, इस मंत्र का जाप करना अति उत्तम रहेगा। नमो नारायण। और बात करते हैं कुंभ राशि। लगन भाव में चंद्रदेव और लगन भाव में चंद्रदेव राहुदेव और बृहस्पतिदेव के नक्षत्र में संचरण करें। ग्रह गोचर अनुकूल है। कार्य व्यवसाय में उन्नति, धन लाभ होगा, पारिवारिक सुख और सहयोग बढ़ेगा। नए पुराने मित्रों को मिलने का अवसर होगा। स्वास्थ्य उत्तम और मन प्रसन्न रहेगा। विद्यार्थियों और युवाओं के लिए कैरियर और एजुकेशन के हिसाब से स्वजनों का, मित्रों का सहयोग बहुत अच्छा रहेगा। कैरियर और कामकाज में उत्तम अवसर मिलेंगे और पारिवारिक जीवन में सद्भावना बनी रहेगी। तनाव को विशेष रूप से अपने ऊपर हावी नहीं होने दे तो और अच्छा रहेगा। क्या करें? जरूरतमंदों की मदद करें। क्या ना करें? झूठ और धोखे से कोई कार्य नहीं करें। शुभ रंग पांच, शुभ रंग स्लेटी। भाग्य आपके पक्ष में अस्सी परसेंट लाभ का संकेत है कुंभ राशि वालों। ओम प्राम प्रीम प्राम श शनिश्चराय नमः, इस मंत्र का जाप करना अति उत्तम रहेगा। नमो नारायण। और बात करते हैं मीन राशि। द्वादश भाव में चंद्रदेव, द्वादश भाव में चंद्रदेव, राहुदेव और बृहस्पतिदेव के नक्षत्र में संचरण करें। समय प्रतिकूलता और परेशानी का संकेत दे रहा है। कामकाज, कारोबार, नौकरी में अनावश्यक उठापटक तनाव का संकेत नजर आ रहा है और निजी संबंधों में कड़वाहट का संकेत नजर आ रहा है। नौकरी को लेकर, व्यवसाय को लेकर, सरकारी मामलों को लेकर लापरवाही आपको मुसीबत में डाल देगी। संस्था में मान सम्मान की कमी का संकेत नजर आ रहा है। वाद विवाद का सामना करना पड़ेगा। नवीन योजनाएं असफल रहेगी। अपनों के साथ सामंजस्य नहीं बिठाए तो मोटा नुकसान होगा और व्यर्थ के प्रपंचों से दूर रहना बहुत जरूरी है। विद्यार्थी और युवाओं के लिए आज सावधानी का दिन है। यदि आपने सावधानी नहीं बरती तो सरकार और अपनों से नाराजगी झेलनी पड़ सकती। क्या करें? पारिवारिक मेलजोल बढ़ाएं। क्या ना करें? आर्थिक हानि नहीं हो ये प्रयास करें। शुभ अंक सात, शुभ रंग हरा। भाग्य केवल आपके पक्ष में चालीस परसेंट लाभ का संकेत दे रहे हैं मीन राशि वालों। ओम ग्राम ग्रीम ग्राम श गुरुवे नमः। बृहस्पति देव के बीज मंत्र का जाप करने से कष्ट कम आएंगे और परेशानी से छुटकारा मिलेगा। नमो नारायण। फिर दर्शकों, मित्रों, साथियों, ये था बारह के बारह राशियों का राशिफल। नक्षत्र गणनाओं के आधार पर मेरा निजी आकलन। न भय, न भ्रम, न भ्रांति, न विवाद, न तर्क। शकन उपनयन का अधिकार आपका था, आपका है, आप ही का रहेगा। मानो न मानो ये आपकी मर्जी। हाँ, आकलन मेरा था और मेरे से कोई भूल हो गई हो दोनों हाथ जोड़कर आपसे क्षमा मांगता हूँ। आप सुखी रहें, आप स्वस्थ रहें, समृद्धिशील रहें। शनिदेव के चरणों में मेरी प्रार्थना। ओम नमो नारायण। राजस्थान का हर व्यक्ति जानता है कि daati maharaj गायों से बहुत प्यार करते हैं, बेटियों से बहुत प्यार करते हैं।
हजारों सैकड़ों बेटियों के लिए जीवन के लिए मैंने अपना संपूर्ण जीवन दिया है और ये मेरा शौक था, मेरी राष्ट्र की धरोहर थी और ये करना मेरा कर्तव्य और कर्म था। मैं आपको किसी वजह से नहीं सुना रहा हूँ, बस खाली बता रहा हूँ कि ये मेरा जीवन का लक्ष्य रहा है। मनुष्य हूँ और मानव होने के नाते मेरा कर्तव्य है कि मैं अपनी राष्ट्र की सेवा करूं। मैं इस राष्ट्र का नागरिक हूं। 30 सालों से मैं बेटी बचाओ और गौ सेवा में अपना जीवन इस राष्ट्र के साथ लगाया है। वर्तमान परिस्थितियां आर्थिक दृष्टिकोण से मेरी अनुकूल नहीं है। धन नहीं मांग रहा हूं कि मुझे आप पैसे दीजिए, नहीं, पहले भी कभी नहीं मांगा और अब भी मैं नहीं कह रहा हूं। और ये मेरा अहंकार नहीं है, क्योंकि धन को लेकर मैं राष्ट्र के सामने कभी नहीं आया था। हमेशा मैंने ये कहा कि साहब सेवा करिए आप, मैं भी सेवा करता हूं, आप भी सेवा करिए, धन नहीं चाहिए। लेकिन वर्तमान में जो आर्थिक परिस्थिति है वो मेरे को ये कहने के लिए मजबूर कर रही है कि शनिधाम गौशाला की गायें दुखी नहीं रहे, इसके लिए मुझे आपका सहयोग चाहिए। और सहयोग के लिए मैं स्वयं आपके साथ खड़ा हूं, आपकी समस्याओं के समाधान के लिए। भाई आप अपनी जन्म कुंडली का अवलोकन कराना चाहते हैं, आप अपनी जन्म कुंडली बनाना चाहते हैं, आपको बहुत सी चीजों की जानकारी चाहिए, तो मैं आपके साथ खड़ा रहूंगा, पूरे साल खड़ा रहूंगा, जब तक जीऊंगा तब तक खड़ा रहूंगा। नंबर आ रहा है, इन नंबरों पर संपर्क करिए, आप मेरे से बात करिए, लेकिन इसकी एवज में गायों के लिए चारे की व्यवस्था कर लीजिए। और इसीलिए मैंने कहा था कि भाई थोड़ा दिन इस समय मैं परेशानी में हूं और मेरी गायें चारों को लेकर थोड़ी सी परेशान हैं, ऐसा हृदय से आया। लोगों ने कहा कि राष्ट्र आपसे प्यार करता है daati maharaj, एक बार निवेदन करिए। तो मैं दान नहीं मांग रहा हूं, फिर भी मैं अभी भी मैं मेरा ये अहंकार नहीं है साथियों, मेरा राष्ट्र सर्वोपरि है। मैं ये नहीं कह रहा हूं, मैं ये कह रहा हूं मैं परिश्रम करूंगा आपके लिए और परिश्रम के एवज में गायों के लिए चारे की व्यवस्था करिए। शनि भगवान आपकी रक्षा करे और आपका जीवन सदा खुशियों से भरा रहेगा, ऐसा मेरा निवेदन। और वे लोग जो सक्षम है, सामर्थ्यवान है और जिन्हें daati maharaj के ज्योतिषीय समाधान की आवश्यकता नहीं, तो उनको मेरा प्रणाम। क्योंकि बहुत से लोगों को मैंने देखा है पिछले एक महीने में लगभग लगभग 20 से 25-50 लोग ऐसे भी हैं जिन्होंने शनिधाम गौशाला में 2100 रुपया चारा कर दिया है। मैं उन सब के प्रति अपना आभार प्रकट करता हूं और ये सहयोग मैं जीवन भर याद रखूंगा। मित्रों, समय ऐसा है कि मेरी परिस्थिति आर्थिक दृष्टिकोण से अनुकूल संकेत नहीं दे रही है, इसलिए मैंने राष्ट्र से कहा कि शनिधाम गौशाला में परेशानी नहीं चाहिए। सरकार सपोर्ट कर रही है, अपनी सीमाओं में रहते हुए जो सरकार करती है, लेकिन उससे पूरा नहीं पड़ता है, ये आप भी जानते हैं। शासन की अपनी एक सीमा है और अपनी मर्यादा है, और शासन के पास और बहुत से काम है, लेकिन फिर भी मैं आप सभी का धन्यवाद देते हुए हृदय से पुनः एक बार निवेदन करना चाहता हूँ कि आपको लगता है कि daati maharaj के साथ शनिधाम गौशाला में खड़ा रहना है, नंबर है, जरूर सहयोग करें। मेरा कोई दबाव नहीं है, प्रार्थना थी। ओम नमो नारायण, ओम नमो।